नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr Viren Jethva, consultant physician and diabetologist. अक्सर देखा गया है कि jaundice के पेशेंट को और उनके रिलेटिव्स को बड़ा कंफ्यूजन रहता है कि क्या खिलाए और क्या नहीं खिलाए। पेशेंट को जब भी jaundice होता है तब आसपास के सभी लोग तरह तरह की एडवाइस देते रहते हैं, जैसे कि घी बंद करो, तेल बंद करो, मसाले वाली चीज़ बंद करो, उबले हुए वेजिटेबल्स खाओ, पीली चीज़ें मत खाओ, वगैरह वगैरह। एक तो jaundice के पेशेंट को ऐसे ही भूख बिल्कुल कम लगती है और ऊपर से उसको खाने में जो अच्छा लगता है वह भी खाने से मना कर दिया जाता है, जिससे पेशेंट को कमजोरी और बढ़ जाती है। आज हम डिस्कस करेंगे कि jaundice के पेशेंट को डाइट में क्या देना चाहिए जिससे कि jaundice जल्दी से ख़त्म हो जाए। Jaundice के पेशेंट की फास्ट recovery के लिए यह बहुत ज़रूरी है कि उसको बैलेंस डाइट दिया जाए, जिससे पेशेंट को पूर्ति मात्रा में सब न्यूट्रिशंस भी मिले और उसकी फास्ट recovery भी हो। Jaundice जनरली वायरस के इन्फेक्शन की वजह से या अल्कोहल की वजह से होता है, जिसमें पेशेंट की आंखें, शरीर और यूरिन पीले रंग के हो जाते हैं। Jaundice में लीवर का जो मेन काम होता है डाइजेशन, वो रुक जाता है। इसके कारण पेशेंट को भूल, भूख बिल्कुल कम हो जाती है और उसको कंटिन्यूस वॉमिटिंग जैसा फीलिंग होता है और कम खाना खाने की वजह से पेशेंट को बहुत ज़्यादा कमजोरी आ जाती है। अगर इसके शुरुआत के कुछ दिन में ध्यान रखा जाए तो पेशेंट की recovery जल्दी होती है, वरना ये किस्सा लंबा भी हो सकता है। Jaundice के पेशेंट में डाइट की बात करें तो शुरुआत के दिनों में पेशेंट को ज़्यादा से ज़्यादा liquids देने चाहिए, जिसके कारण पेशेंट का डिहाइड्रेशन कम होता है और उसको पूर्ति मात्रा में potassium भी मिल जाता है, जो कि वॉमिटिंग के कारण वो body में बहुत ही कम हो जाता है। और ज़्यादा लिक्विड लेने से body के toxins भी यूरिन में फ्लश हो जाते हैं। Liquids में क्या दे सकते हैं? Liquids में Coconut water, barley water या जौ का पानी, clear soup, buttermilk, गन्ने का juice, fruit juice, vegetable juice, skimmed milk वगैरह दे सकते हैं। इसके साथ पेशेंट को Carbohydrate से भरपूर फूड देना चाहिए, जिसके कि पेशेंट की body में एनर्जी का लेवल बना रहे। इसके लिए पेशेंट को Breads या रोटी, rice, oats, potato, honey, fruits, yogurt या दही वगैरह दे सकते हैं। इसके साथ यह बहुत ज़रूरी है कि पेशेंट के डाइट में वेजिटेबल्स दिए जाए, जिससे पेशेंट को Vitamins, मिनरल्स और एंटीऑक्सीडेंट्स भरपूर मात्रा में मिलते रहे, जो कि लीवर की फास्ट recovery के लिए बहुत ही हेल्प करता है। इसके लिए डाइट में गाजर, बीट, टोमेटो, पालक, बीन्स जैसे कि चना, मग, मटर वगैरह दे सकते हैं। दोस्तों, jaundice के पेशेंट को विटामिन सी वाले फ्रूट्स देने से लीवर सेल फास्ट रीजनरेट होते हैं। इसके लिए पेशेंट के डाइट में सभी रस भरे फ्रूट्स जैसे कि ऑरेंज, गुआवा, कीवी, गुजबेरी या आंवला और उसका जूस दे सकते हैं। इसमें यह बात ध्यान रखिए कि बाजार में मिलने वाले जो कैंड जूस है वो नहीं लेना है, क्योंकि इसमें फ्रेश जूस नहीं होता है और उसमें बहुत सारे केमिकल्स और प्रिजर्वेटिव्स डाले होते हैं जो कि पेशेंट के body को नुकसान कर सकते हैं।
पेशेंट को क्या नहीं खाना चाहिए, इसमें यह बहुत इंपॉर्टेंट है कि पेशेंट के डाइट में ऑयली या तली हुई चीज़ें मत दीजिए। इसके साथ स्पाइसी फूड या मसालेदार खुराक भी मत दीजिए, क्योंकि इसके डाइजेशन में लीवर को काम करना पड़ता है, जिसको कि आराम की ज़रूरत है। ऑयली फूड्स लेने से पेशेंट को नोजिया एंड वॉमिटिंग बढ़ जाता है। इसके उपरांत ध्यान रखिए कि पेशेंट को थोड़ा-थोड़ा खाना ज़्यादा बार देना है, जिससे डाइजेशन इजीली हो जाता है। दोस्तों, Jaundice होने के पाँच छः दिन के बाद जब रिकवरी स्टार्ट होने लगती है, तब पेशेंट की बॉडी में से यूरि-, बॉडी यूरिन और आंखों में से पीलापन कम होने लगता है और पेशेंट को भूख लगना स्टार्ट होता है। उस टाइम पर पेशेंट धीरे-धीरे रूटीन डाइट स्टार्ट कर सकता है। खाने के साथ Jaundice के पेशेंट में यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि पेशेंट इनफ मात्रा में रेस्ट करे। अगर पेशेंट अल्कोहल या दारू का सेवन करता है तो यह बहुत ज़रूरी है कि पेशेंट अल्कोहल का सेवन बिल्कुल ना करे, क्योंकि अल्कोहल लीवर के लिए टॉक्सिक है और Jaundice के पेशेंट में लीवर ऑलरेडी कमज़ोर है, तो अल्कोहल या दारू लेने से Jaundice में रिकवरी स्लो होती है या Jaundice बढ़ भी सकता है। साथ में दोस्तों, जिसको चाय, कॉफ़ी या कोल्ड ड्रिंक की आदत है तो ये भी अवॉइड करना है। तो दोस्तों, आई होप Jaundice में क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, क्या परहेज़ रखना है, यह सब क्लियर हो गया होगा। अगर कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you very much.